हम सभी चाहते हैं कि हमारा चेहरा गोरा हो, सुंदर हो, उस पर किसी तरह के दाग धब्बे, पिगमेंटेशन, झाइयाँ ना हो, वो हमेशा जवान और टाइट बना रहे। और इसके लिए फ्रेंड्स हम क्या करते हैं, बहुत सारे ब्यूटी प्रोडक्ट का इस्तेमाल करते हैं। चेहरे पे हम कॉस्मेटिक का यूज़ करते हैं। चेहरे पे कॉस्मेटिक को लगा के हम कुछ समय के लिए तो अपने आप को सुंदर दिखा सकते हैं, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि नेचुरल तरीके से आपका चेहरा गोरा दिखे, उस पर किसी तरह के दाग धब्बे ना रहें, तो फ्रेंड्स इसके लिए आपको घरेलू नुस्खे का सहारा लेना पड़ेगा। तो आज मैं आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त घरेलू नुस्खा लाई हूँ जो आपके चेहरे को गोरा सुंदर बनाने के साथ आपके चेहरे की हर समस्या को दूर करेगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं इस रेमेडी को कैसे बनाकर इस्तेमाल करना है। इस घरेलू नुस्खे को तैयार करने के लिए फ्रेंड्स आपको एक खाली कटोरी में आधा कटा हुआ टमाटर का रस इस तरह से निकाल लेना है। टमाटर में ऐसे बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं जो हमारे स्किन में मेलानिन की मात्रा को कम कर देते हैं, जिससे हमारा स्किन कॉम्प्लेक्शन ब्राइट और फेयर होता है। इसमें मैग्नीशियम होता है जिससे हमारा स्किन जो है वो अंदर से ग्लो करता है। साथ में हमारे स्किन के दाग धब्बे को भी दूर करने के लिए टमाटर का रस बहुत अच्छा होता है। दूसरी चीज़ जो आपको यहाँ पे लेनी है फ्रेंड्स वो है आधा कटा हुआ नींबू का रस। ये देखिए, इसको आपको इस तरह से डाल लेना है। ये भी एक बहुत ही ज़बरदस्त घरेलू नुस्खा है स्किन को फेयर और ब्राइट करने के लिए। अगर आपके स्किन पे दाग धब्बे हैं तो नींबू के इस्तेमाल से वो चले जाते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे लगभग एक चम्मच यहाँ पे दही लेना है। दही जो होता है फ्रेंड्स ये बहुत ही ज़बरदस्त घरेलू उपाय है स्किन को फेयर ब्राइट करने के लिए, स्किन की रौनक को बढ़ाने के लिए। ये आपके स्किन में ग्लो लाता है। आपके स्किन में अगर sun tan हो गया है, पिगमेंटेशन है, तो दही के इस्तेमाल से वो चले जाते हैं। तो इन तीनों को आपको इस तरह से अच्छे से मिला लेना है। अच्छी तरह से मिक्स होने के बाद फ्रेंड्स अब आपको यहाँ पे क्या करना है कि एक बड़ा चम्मच आपको MULTANI MITTI की लेनी है। MULTANI MITTI जो होता है हमारे स्किन में जो भी गंदगी होती है, जो हमारे स्किन में धूल मिट्टी और ऑयल जमा हो जाता है, उसको ये खींच के बाहर निकालता है। ये हमारे स्किन के कॉम्प्लेक्शन को तो ब्राइट करता है, साथ में हमारे स्किन को ये टाइट करता है और हमारे स्किन में इंस्टेंट ग्लो लाने का भी काम करता है। तो अच्छी तरह से मिक्स होने के बाद अब आपको क्या करना है कि अपने साफ चेहरे पर एक मोटी लेयर आपको अप्लाई करनी है और अप्लाई करने के बाद आपको दो से तीन मिनट के लिए हल्के हाथों से अपने चेहरे की आपको स्क्रब करनी है। ये देखिए, इस तरह से अपने चेहरे को आपको स्क्रब करना है हल्के हाथों से। ऐसा करने से फ्रेंड्स आपके स्किन में जो भी गंदगी होगी वो बहुत आसानी से बाहर आ जाएगी। इस तरह से स्क्रब करने के बाद फ्रेंड्स आपको इसको सूखने के लिए छोड़ देना है। जब ये सूख जाए उसके बाद ठंडे पानी से अपने चेहरे को धो लीजिए। जैसे कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने अपने हैंड को वॉश कर लिया और ये कितना फेयर ब्राइट क्लियर नज़र आ रहा है। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करके देखिए, ये बहुत इफेक्टिव है। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ में आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि इस तरह के अच्छे अच्छे और सिंपल वीडियो आप तक पहुँच सके। Thank you.